Hello friends, welcome back to my channel Total Physical Education. Bped और Mped CET की exam अभी बहुत ही जल्द होने वाली है। CET exam के अंतर्गत 50 नंबर का कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट और 50 नंबर का Field Test, इस प्रकार का CET exam का स्वरूप रहने वाला है। तो दोस्तों, ये दोनों एग्ज़ाम अटेंड करने के लिए आपको अपने साथ कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स कैरी करना है, उन डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट से संबंधित important जानकारी आज की video में आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ। इससे पहले जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन सभी से मेरा अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और हो सके तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, Bped CET exam के अंतर्गत सबसे पहली एग्ज़ाम होने वाली है 50 नंबर की ऑनलाइन कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट, जो कि होने जा रही है 2 अगस्त 2022 22 को ट्यूसडे इस दिन मॉर्निंग शिफ्ट में ये एग्ज़ाम होने वाली है दोस्तों। और उसके तुरंत दूसरे दिन से ही आपका ऑनलाइन, ऑनलाइन टेस्ट होने के बाद उसके तुरंत दूसरे दिन से ही आपका Field Test exam शुरू होने वाला है। दोस्तों, 3 अगस्त 2022 से 6 अगस्त 2022 इस ड्यूरेशन के अंतर्गत आपका ऑफलाइन Field Test होने वाला है। ये Field Test का एग्ज़ाम आपके रोल नंबर के अकॉर्डिंग टू होने वाला है। पहले रोल नंबर से लेकर जितने भी नंबर ऑफ कैंडिडेट रहेंगे एग्ज़ाम अटेंड करने वाले, तो according to roll number, according to sequence number से आपका ये Field Test का एग्ज़ाम होने वाला है, जो कि ऑफलाइन मोड पे आपका ग्राउंड पे ये एग्ज़ाम होने वाला है। Then Mped का CET का एग्ज़ाम होने वाला है। इसमें भी सबसे पहले एग्ज़ाम होने वाला है कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट, जो कि 50 नंबर का होने वाला है। ये एग्ज़ाम रहने वाला है 21 अगस्त 2022 सैटरडे इस दिन, एक ही शिफ्ट में, मॉर्निंग शिफ्ट में एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों। इसके तुरंत दूसरे दिन बाद से ही आपका Field Test के शेड्यूल की शुरुआत होने वाली है, जो कि 22 अगस्त 2022 से 25 अगस्त 2022 इस ड्यूरेशन के बीच ये आपका Mped का Field Test का एग्ज़ाम होने वाला है मैदान पर, जो कि 5 टेस्ट इसके अंतर्गत रहेगी। Bped और Mped ये दोनों Field Test exam के अंतर्गत 5 टेस्ट रहेगी। ये पाँचों टेस्ट के ऊपर आपका ये Field Test का एग्ज़ाम होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, सीधे बात करते हैं list of documents for online test and field test. कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में कैरी करना है। दोस्तों, डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट स्क्रीन पर आपके सामने प्रस्तुत है। सबसे पहले online screening test hall ticket, जो कि आपका CET exam के अंतर्गत जो पहला एग्ज़ाम होने वाला है आपका 50 नंबर का ऑनलाइन कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट। इस एग्ज़ाम का 50 नंबर कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट का जो हॉल टिकट है आपको साथ में कैरी करना है। दूसरा है Field Test hall ticket. खैर, ये हॉल टिकट तो आपको फील्ड एग्ज़ाम के टाइम या फील्ड एग्ज़ाम जिस दिन आपका रहेगा उस दिन आपको ये हॉल टिकट काम में आने वाला है। लेकिन आपको ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए आपका ऑनलाइन कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट का हॉल टिकट आपके साथ में होना ज़रूरी है। थर्ड है आइडेंटिटी प्रूफ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ आपके पास होना कंपलसरी है। विदाउट आइडेंटिटी प्रूफ आपको एग्ज़ाम में एग्ज़ाम अटेंड करने नहीं दिया जाएगा या फिर आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। एंट्री गेट पे ही आपका आइडेंटिटी प्रूफ वहाँ पे चेक होता है, वेरीफाई होता है, तभी इंश्योर होने के बाद तभी आपको एंटर किया जाता है या फिर आपको अंदर परमिशन दी जाती है एग्ज़ाम के लिए बैठने की। अब देखिए आइडेंटिटी प्रूफ में आपके तीन चार प्रूफ है, इस, इसमें कोई भी एक प्रूफ आप, अगर आप अपने साथ कैरी करते हैं तो भी चलेगा, लेकिन ओरिजिनल आइडेंटिटी प्रूफ आपके पास होना ज़रूरी है। एक ज़ेरॉक्स और एक ओरिजिनल तो आपके पास ही रहेगा, लेकिन उसकी एक फ़ोटोकॉपी आपके साथ होना ज़रूरी है। इसमें आइडेंटिटी प्रूफ में देखिए दोस्तों, Aadhaar card, PAN card, voting card, driving licence, passport, ये चार पांच जो आइडेंटिटी प्रूफ्स है ओरिजिनल, इसमें से कोई भी एक आइडेंटिटी आइडेंटिटी प्रूफ आपके साथ आप, आपके पास में होना ज़रूरी है ओरिजिनल, और साथ में एक फ़ोटोकॉपी। चौथा डॉक्यूमेंट है दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म। जब आपने सीईटी exam के लिए अप्लाई किए थे तब आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपने फिल किया था, तो उस एप्लीकेशन फॉर्म की आपके पास एक प्रिंट होना ज़रूरी है। पाँचवें नंबर का डॉक्यूमेंट है दोस्तों पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ। अब ये पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ की क्या ज़रूरत है यहाँ पे, तो किसी किसी केस में किसी किसी छात्रों के हॉल टिकट पे आ, उनका फ़ोटो अपलोडेड फ़ोटो वहाँ पे प्रिंट होके नहीं आता, तो ऐसे केस में आपको आपके पास पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ होना ज़रूरी है। अगर वहाँ पे इन्विजिलेटर ने अगर आपको बोला कि आपको ऑनलाइन हॉल टिकट जो आपने डाउनलोड किया या प्रिंट किया है उस हॉल टिकट पे आपको फ़ोटो स्टिक करना है, तो उस समय आपके पास फ़ोटो अवेलेबल होना ज़रूरी है, इसलिए आपको साथ में कम से कम तीन से चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ साथ में रखना ज़रूरी है। कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं दोस्तों, ये सूचनाएं देखिए। एग्ज़ाम होने के बाद दोनों हॉल टिकट संभाल के रखना ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, एग्ज़ाम होने के बाद हम केयरलेसली जो हमारे हॉल टिकट रहते हैं कहीं पे भी रख देते हैं, किसी किसी छात्रों के हॉल टिकट मिसप्लेस हो जाते हैं। तो एक बात मैं यहाँ पे आपको इंश्योर करना चाहता हूँ, एग्ज़ाम होने के बाद जो दोनों हॉल टिकट है वो दोनों हॉल टिकट अच्छी कंडीशन में आपको संभाल के रखना ज़रूरी है, क्योंकि जब काउंसलिंग शुरू होती है एडमिशन की, उस समय आपको सारे के सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है सीईटी सेल की पोर्टल पे। तो उन डॉक्यूमेंट्स में ये दोनों हॉल टिकट अपलोड करना मस्ट होता है, इसलिए दोनों हॉल टिकट अच्छे कंडीशन में आपको संभाल के रखना ज़रूरी है। दो और दोनों हॉल टिकट पे सेंटर इंचार्ज और परीक्षार्थी के हस्ताक्षर होना ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो हॉल टिकट है आप डाउनलोड किया है, आपने प्रिंट किया है, वो दोनों हॉल टिकट पे कैंडिडेट सिग्नेचर और सेंटर इंचार्ज या फिर इन्विजिलेटर सिग्नेचर, ये दो दो कॉलम है वहाँ पे। तो वहाँ पे आपके दोनों कॉलम पे आपका साइन और इन्विजिलेटर का साइन वहाँ पे होना ज़रूरी है, क्योंकि जब आप ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हैं पोर्टल पे तो उस समय ये हॉल टिकट पे सिग्नेचर्स आपकी वेरीफाई होती है या फिर वहाँ पे चेक किया जाता है। काउंसलिंग के समय उपरोक्त तो दोनों हॉल टिकट सीईटी सेल के पोर्टल पर अपलोड करना पड़ता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, काउंसलिंग के समय जब एडमिशन का काउंसलिंग शुरू हो जाता है, कैप राउंड शुरू होते हैं, तो ऐसे समय आपको ये दोनों हॉल टिकट आपकी अपलोड करना पड़ता पड़ता है सीईटी सेल के पोर्टल पे। नेक्स्ट है, समय पर सेंटर पर पहुंचना अनिवार्य है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों, जब आप ऑनलाइन कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जाएंगे तो वहाँ पे आपको समय पर पहुँचना अत्यंत आवश्यक है। साढ़े सात बजे का आपका टाइमिंग है रिपोर्टिंग टाइम और गेट क्लोज होने का टाइम है साढ़े आठ बजे। तो ये दोनों टाइमिंग के बीच में आपको सेंटर पे पहुंचना है। किसी भी कंडीशन में आपको लेट कमर्स को अलाउ वहाँ पे नहीं किया जाता, ये बात आपको यहाँ पे नोट करनी है। तो इस प्रकार से इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट की लिस्ट से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आपके सामने प्रस्तुत की है। उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छा लगा होगा। जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरा अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और हो सके तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें।